भागलपुर के बरहपुरा में इंजीनियर अबुल हसन, जो एक सामाजिक कार्यकर्ता है, उनके आवास पर जीतन राम मांझी पहुंचे और प्रेस वार्ता किया। इस प्रेस वार्ता में बता दें कि इंजीनियर अबुल हसन सामाजिक कार्यकर्ता के साथ साथ मोहम्मद नयाब, मोहम्मद रमीज, मोहम्मद साहिल, मोहम्मद सोहराब, मोहम्मद कमरान, मोहम्मद रयान, मोहम्मद हसन, मोहम्मद राशिद, इन लोगों मौके पर उपस्थित थे। बता दें कि जीतन राम मांझी प्रेस वार्ता कर अपने प्रत्याशी के लिए वोट मांगा और वोट की अपील की। बता दें कि उन्होंने ये भी कहा प्रेस वार्ता कर कि अगले विधानसभा में हम हर विधानसभा से अपने प्रत्याशी को खड़ा करेंगे और चुनाव लड़ाएंगे और सरकार को एक चुनौतीपूर्ण देंगे।
तरह से समान काम और समान वेतन देने का निर्णय लिया और इस चीज पर आगे हम बढ़ गए थे। इसी तरह से अनेकों किसान, हमारे मुस्लिम भाई लोग हैं, मजरूल हक यूनिवर्सिटी, मौलाना मजरूल हक यूनिवर्सिटी सहित कई एक यूनिवर्सिटी एक साथ निर्णय हुआ था स्वीकृति का, सबका भवन बन गया, सब में काम हो रहा था, लेकिन एक मौलाना मजरूल हक यूनिवर्सिटी का न जमीन मिली थी न उनका भवन बना था। जीतन मांझी आया तो उनको एक एकड़ तीन एकड़ जमीन दिया और नौ करोड़ रुपया दिया। उसी प्रकार से हमने कहा था कि शेड्यूल कास्ट और माइनॉरिटी का जो बहुल क्षेत्र है वहाँ पर अफसर इंचार्ज हम उसी कैटेगरी के रखेंगे। ये सारे जो निर्णय था इसको आप ही लोग बताइए कोई गलत क्या था? अगर गलत नहीं था इसको इम्प्लीमेंट होना चाहिए, तब नॉमिनेटेड और इलेक्टेड का कहाँ मामला बनता है। ये तो उनके दिमाग का खोखलापन साबित करता है जो इस प्रकार की बात उन्होंने कही है।
उनको क्या सलाह देना चाहिएगा?
उनको से कि कम से कम अभी भी समझिए, अब भी आप दिमाग लगाइए कि हाँ साहब, इतने लोग जिनके लिए काम किया गया है वो काम हम उसको पूरा कर दें और फिर से समाज को कैरी आउट करें। आज भागलपुर में देखे हम एक दो जगह जहाँ पर अभी शिविर लगा हुआ है, हमारे गरीब तबके के लोग आज निर्वासित एक तरह से हैं, महीना से बाहर कहीं हैं, बाल बच्चा के साथ अपना सारा संपत्ति छोड़ दिए हैं। क्या ललन जी सिंचाई मंत्री थे, आज माननीय मुख्यमंत्री जी पंद्रह बरस से हैं, क्या गंगा का पानी अविरल प्रवाहित हो और भारत सरकार में मोदी जी की सरकार है, इसके लिए कोई इंतजाम हुआ?
अलग बना, अलग बना, अलग अलग बना, अलग बना, अलग अलग बना।
क्या कोसी की बाढ़ और गंगा की बाढ़ से बचने का कोई उपाय वो लोग किए?
पॉज करके फिर से शुरू करो, बंद बंद करके फिर से शुरू करो।
ये सब उनको करना चाहिए यदि इलेक्टेड हैं, जनता ने उनको किया है तो।
छोड़ दो, छोड़।
लेकिन ये विकास की बात न बोल करके आज तो एकदम फितरत बन गई है इस बात की कि भाजपा के लोग सिर्फ भावात्मक बात, धर्म की बात, हिंदुस्तान का बात, पाकिस्तान की बात, लेकिन वो चीन की बात नहीं करते हैं, इसलिए कि उनको यहाँ के एक जाति विशेष से झगड़ा है। वो चाहते हैं कि एक जाति विशेष का वर्चस्व हिंदुस्तान में हो और हिंदुस्तान अनेक भाषाओं, अनेक संस्कृति, अनेक वेशभूषा का देश है। यहाँ पर अगर एक लाठी से वो हाँकना चाहेंगे तो नहीं हाँकेगा। इस तरह ललन बाबू और प्रधान मुख्यमंत्री जी ध्यान दें ताकि हमारा हिंदुस्तान जैसे संघात्मक सरकार और संघात्मक स्वरूप है बना रहे, न कि भाजपा के चलते ये कि अब सारा हमारा जो पूर्व संस्कृति और यहाँ की जो सारा ये न्यूट्रलिटी भावना है, सांप्रदायिक भावना से ऊपर उठ करके बात करने की बात है, वो बदस्तूर जारी रहे, ये बात वो करें, ये हम उनको सलाह देते हैं।
सर, आज तेजस्वी जी का सभा है, आप उतने दिनों से अटेंड किए हो, क्या लग रहा है?
देखिए, इस पर हमारे साथी मुकेश साहनी जी ने सारी बात कह दी। हम इन्हीं को कोट करते हैं। आदमी को अपने बात पर भरोसा करना चाहिए और बात पर अडिग रहना चाहिए। जो बड़े हैं उनको ज्यादा इसकी चिंता रखनी चाहिए, लेकिन बड़े होकर के अगर बदछुट की बात करते हैं, किसी को बीच करते हैं, तो उनकी महानता नहीं है। रही बात कि उनके गलती के चलते ही हम लोग आज मैदान में हैं और डटे रहेंगे, और हमको उम्मीद है कि अजय राय जी का यहाँ पर हम लोग जीत सुनिश्चित है, सुनिश्चित करेंगे। और फिर उसी प्रकार से सिमरी बख्तियारपुर में भी हम लोग नाव छाप लेकर के नरेश दिनेश दिनेश निषाद जी को हम लोग जिताएंगे। अब जो कहते चले हमारे तेजस्वी जी, उनकी बात है, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो तर्क मैं दे रहा हूँ, यहाँ के समाज के लोग, जनता लोग, वोटर लोग इस बात को समझते हैं कि हम लोग एक तरह से लाचारी हम लोगों को यहाँ पर उतार दिया गया और वो बिट्रे किए हैं, नहीं तो आज हम लोग एक साथ चुनाव लड़ते तो ज्यादा अच्छा होता। और इसमें एक बात और मैं कहना चाहता हूँ जो बहुत स्पष्ट है, इसके लिए हो सकता है कि दुख भी हो। आज के संदर्भ में जैसा कि हमारे मुकेश साहनी जी ने कहा कि झगड़ा हमारी एन डी ए से है, झगड़ा हमारा भाजपा से है, जिसकी चर्चा हमने भी किया कि कहाँ वो देश को ले जाना चाहते हैं। तो अगर महागठबंधन के स्वरूप में किसी की गलती के चलते अगर थोड़ी भी कमजोरी होती है तो माना जाएगा कि वो भाजपा का समर्थन कर रहे हैं। तो वैसी परिस्थिति में हम ये नहीं कहना चाहते हैं, लेकिन आज भी सही कहते हैं कि अगर सचमुच में स्वरूप की बात कहते हैं तो पांच में बहुमत की बात है, डेमोक्रेसी है, मेजोरिटी मस्ट बी ग्रांटेड। तो जब चार एक पक्ष के हैं तो एक को अलग होकर के निकल जाना तो उचित नहीं था। इसलिए हमको ऐसा लगता है कि जानबूझ करके कहीं भाजपा को मदद तो न करना चाहते हैं तेजस्वी जी, इसलिए ऐसी बातें बोल रहे हैं।
है।
और देखना चाहिए जी।
सर, आपके इस बैनर में महागठबंधन लिखा हुआ है, बाकी सभी है लेकिन राजद के कोई नेता नहीं है।
हाँ, ये बात आपने सही कहा। तो जैसे कि आपको पता है कि महागठबंधन का जो स्वरूप है सब पार्टी के साथ मिलके है, और इसमें यहाँ पे खास करके नाथनगर में हमारे राजद की तरफ से भी उम्मीदवार रखा गया है और हम लोग आपस में बात कर रहे हैं। राजद बड़ी पार्टी है बिहार के, और हम लोग उपचुनाव जो छह जगह हो रहा था, दो जगह जिसमें कांग्रेस का अधिकार था क्योंकि उनका वहाँ सिटिंग कैंडिडेट था, तो दो जगह वो लड़ रहे। उसके बाद चार सीट बना, उस पर हम लोग पहले से आपस में डिसाइड किए कि सब आदमी, चार पार्टी है, चारों आदमी एक एक जगह अलग अलग जगह पे चुनाव लड़ेंगे और सहमति बन चुका था। लास्ट आवर में आर जे डी का डिसीजन होता कि हम चारों जगह चुनाव लड़ेंगे और हम लोग गठबंधन के तहत एक ही जगह पे हम चुनाव लड़े, सिमरी बख्तियारपुर पे। मांझी जी भी गठबंधन के तहत एक ही जगह नाथनगर में चुनाव लड़ रहे हैं और उपेंद्र कुशवाहा जी नहीं लड़ रहे और कांग्रेस दो जगह लड़ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हमारे आर जे डी के साथी राजद की तरफ से चार जगह उम्मीदवार है। हम अभी भी उनसे उम्मीद रखेंगे कि दो जगह अपने कैंडिडेट को वापस कर ले, खास करके नाथनगर और सिमरी बख्तियारपुर पे, और बाकी जगह गठबंधन के तहत हम लोग काम कर रहे हैं। और कुछ जगह पे जब उनका भी कैंडिडेट है यहाँ नाथनगर में, तो हम लोग उचित नहीं होगा कि उनका फोटो लगाए, क्योंकि उनकी कैंडिडेट अपना फोटो लगाएंगे अपने नेता का। रहा बाकी हमारे साथ उपेंद्र जी है तो उनका फोटो आपको दिख रहा, कांग्रेस पार्टी है तो वो सबका फोटो दिख रहे हैं। इसलिए हम लोग और फ्रेंडली फाइट, दोस्ताना संघर्ष यहाँ पे होगा और गठबंधन में कोई दरार नहीं है। हमारी लड़ाई एन डी ए से है, यहाँ पे हमारी आर जे डी से लड़ाई नहीं है। आर जे डी तो हमारे साथी है, हमारे सहयोगी है। आने वाले समय में हम उनके साथ मजबूती से लड़ाई लड़ेंगे। दो हज़ार उन्नीस में भी लड़ाई लड़े, आगे भी लड़ेंगे, लेकिन यहाँ पे आ, ऐसा परिस्थिति बन चुका है कि उनका भी कैंडिडेट है, तो अभी भी हम उम्मीद रखते हैं कि अभी भी समय है एक दो दिन, यहाँ पे अभी भी वो अपने कैंडिडेट को बैक कर ले, क्योंकि बड़ा सहयोगी सहयोगी है, बड़ा भाई है, और बड़ा भाई का फर्ज बनता है कि छोटा भाई को साथ लेके चलने का, उनको भी मुआवजा देने का, उनको भी जगह देने का, क्योंकि उनके पास विधायक का कमी थोड़े है, अस्सी को विधायक है और उसमें एगो वी I P का एगो विधायक बन जाए, एगो मांझी जी का बन जाए, तो ये तो हम लोगों के लिए, हमारे पार्टी के लिए बहुत ज्यादा अच्छा होगा। और ये उपचुनाव है, सिर्फ आठ नौ महीने का ही चुनाव है, तो हम लोग आपस में कोऑर्डिनेशन कर रहे हैं। कुछ कोऑर्डिनेशन में अभाव के कारण उन्होंने कैंडिडेट को यहाँ पे लॉन्च कर दिया। हम उम्मीद करेंगे कि अपने कैंडिडेट को वापस।
सर, आप बोल रहे हैं कि बड़े भाई और छोटे भाई की बात कर रहे हैं, लेकिन आज तेजस्वी जी भागलपुर में रोड शो के साथ साथ जनसभा भी कर रहे हैं, तो कैसे उम्मीद करें कि वो अपने कैंडिडेट को वापस लेंगे?
हमने तो कह दिया ना कि दोस्ताना संघर्ष भी हो सकता है, संघर्ष दोस्ताना नहीं वापस लेंगे। समझदारी वाली बात तो ये है कि सब एक दूसरे को एक कदम पैर को पीछे घसकाना चाहिए। और हम लोग एक ही जगह एक ही जगह लड़ रहे हैं। अगर हम चार जगह लड़ते तो निश्चित तीन जगह हम अपने कैंडिडेट को वापस कर लेते। हम एक ही जगह लड़ रहे हैं, मांझी जी भी एक ही जगह लड़ रहे लड़ रहे हैं हमारे बड़े साथी चार जगह, तो उन्हीं को अभी दो जगह से अपने पैर को पीछे करना चाहिए, और नहीं करते तो भी कोई समस्या वाली बात नहीं है। यहाँ पे दोस्ताना संघर्ष होगा और हमारी लड़ाई एन डी ए से है। भारतीय जनता पार्टी, जे डी यू जो पंद्रह साल से बिहार को आ, कहीं ना कहीं युवा को, किसान को गुमराह कर रहे हैं, उनसे हमारी लड़ाई है कि उनको हम लोगों को दो हज़ार बीस में बाहर फेंकना है और हम लोगों को बिहार में महागठबंधन एक बेहतर विकल्प की ओर आएंगे।
तो तब तो लग रहा है कि आप लोगों की बातचीत में मतभेद है, महागठबंधन में मतभेद है।
नहीं मतभेद होता तो बगल में तेजस्वी जी भी रहते। थोड़ा सा तो है, ये बात से आपकी बात से इनकार नहीं कर सकते, थोड़ा सा है और हम लोग को लगता है कि ये थोड़ा सा है, इसको हम लोग आने वाले समय में सही कर लेंगे।
तेजस्वी जी आज आज एक और बात बोले कि वो अपना अपना ताकत दिखाएंगे।
हाँ तो ठीक है, इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है, वो भी दिख जाएंगे, इनके पास कितना ताकत है वो भी दिख जाएंगे, इसमें कोई इशू। और हम लोग आपस में एक दूसरे को पता है कि इसके पास कितना ताकत है, लेकिन हम लोग देखेंगे अभी एन डी ए को, हम लोगों को तो आपस में सबको पता है, तेजस्वी जी को भी पता है, हमको भी पता है, सब एक दूसरे को पता है कि इनके पास कितना ताकत है। आज आज आर जे डी के पास ताकत नहीं होता तो हम थोड़े उनको बड़ा भाई बोलते, उनके पास भी ताकत है, बड़ा भाई तो हम मान ही रहे हैं, उसमें कोई किंतु परंतु है। इसलिए तो बिहार के चालीस लोकसभा सीट पे आधे सीट पे वो चुनाव लड़े और हम चार पार्टी मिलकर आधे सीट पे चुनाव लड़े, तो उसमें किंतु परंतु नहीं है। रहा कि अभी हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं और हमारे भी कैंडिडेट का स्थिति बहुत अच्छा है, अति पिछड़ा समाज से आते हैं, इसको बहुत बड़ा समर्थन प्राप्त है, खास करके वी I P party के भी सारे पदाधिकारी दिन रात मेहनत कर रहे हैं और हमारे मांझी जी का जितने भी संगठन है सारे काम कर रहे हैं। अजय राय जी खुद पंचायत के मुखिया हैं, इनका भी एक अपना जनाधार है, तो बहुत अच्छा स्थिति है।